दोस्तों, सरकार की तरफ से समय-समय पर आम नागरिकों के लिए पब्लिक वेलफेयर की कई सारी स्कीमें लाई जाती हैं, जिसके अंतर्गत आप सभी लोगों को कई तरीके से बेनिफिट पहुंचाए जाते हैं, चाहे वो कि प्रधानमंत्री आवास योजना हो या फिर आयुष्मान भारत योजना के अंतर्गत हेल्थ कार्ड मिलना हो या फिर आप सभी को एक फ्री में गैस कनेक्शन उज्ज्वला योजना के अंतर्गत देना हो। तो यहाँ पर ये जो भी मैं स्कीमें आप सभी को बता रहा हूँ, इसके अलावा कई सारी और भी गवर्नमेंट की स्कीमें होती हैं। तो उन सारी स्कीमों में कैसे आपको लाभ मिलना है, किस तरीके से इसके आपको बेनिफिट दिए जाते हैं, बहुत सारे लोगों को इसके बारे में नहीं पता होता है। अब होता यह है कि जो ज़रूरतमंद होता है, जिसको एक्चुअल में बेनिफिट मिलने चाहिए होते हैं, वो इसकी वजह से बेनिफिट नहीं ले पाता है। अब इसको पूरा करने के लिए गवर्नमेंट ने एक पोर्टल लाया है जिसका नाम है my scheme. My scheme portal से आप सभी लोग गवर्नमेंट की जितनी भी स्कीम है, चाहे किसी भी डिपार्टमेंट की तरफ से वो क्यों ना चलाई जाती हो, उस स्कीम में क्या एलिजिबिलिटी रखी गई है, आपको उसका बेनिफिट मिल सकता है या नहीं मिल सकता है, क्या डॉक्यूमेंट की रिक्वायरमेंट होगी और आप ऑनलाइन भी अप्लाई कर सकते हो। इसका सारा प्रोसेस एक ही पोर्टल पर इंटीग्रेट कर दिया गया है। तो काफ़ी अच्छा कॉन्सेप्ट है, आगे आने वाले दिनों में काफ़ी लोगों को इसके जो है बेनिफिट मिलने वाले हैं। अब इस पोर्टल पर आने के लिए आपको अपने ब्राउजर में टाइप करना है Myschemegov.in. इसका जो लिंक है मैंने आप सभी को वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे रखा है, जहां से आप डायरेक्टली इस साइट पर आ सकते हो। यहां पर आप आओगे तो ये जो पोर्टल है ये सभी government scheme के लिए है। आप यहां पर देखोगे finding government scheme made easy. तो किसी भी स्कीम को फाइंड करने से पहले इस पोर्टल पे क्या-क्या मिलेगा, कैसे इसको यूज करना है, वो मैं आपको बता देता हूं। तो इस पोर्टल पे नीचे की तरफ आप देखोगे तो एक कैटेगरी का सेक्शन दिया गया है, जिसमें कि आप यहाँ पर देखोगे किसी भी डिपार्टमेंट की स्कीम हो, वो चाहे किसान के लिए हो, एग्रीकल्चर के लिए हो, या फिर बिजनेस के लिए हो, या फिर आप सभी को पब्लिक वेलफेयर की जो स्कीमें होती हैं उसका लाभ लेना हो, तो सभी स्कीमों के लिए अलग-अलग यहाँ पर सेक्शन दिए गए हैं। जैसे कि हम किसानों की स्कीमों के बारे में जानना चाहते हैं, एग्रीकल्चर के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर किसानों के लिए सारी ही स्कीमों की एक पूरी ही लिस्ट डिस्प्ले हो जाती है, जिसमें कि आप यहाँ पर देखोगे प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि है, दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल्य योजना है, पीएम स्वामित्व योजना है। इसी के साथ में जैसे कि हम बैंकिंग फाइनेंस के सेक्शन में आएंगे तो आप यहाँ पर देखोगे प्रधानमंत्री मुद्रा योजना हो, प्रधानमंत्री जीवन ज्योति योजना हो, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना हो, अटल पेंशन योजना हो, इसी के साथ में हाउसिंग एवं फाइनेंस हो गया, जिसके अंतर्गत अगर आप सभी को घर बनाना है, चाहे वो अर्बन एरिया में हो, रूरल एरिया में हो। जैसे कि हमें आवास योजना के बारे में जानना है तो क्लिक करेंगे तो इसके जो बेनिफिट हैं आप यहाँ पर देखोगे, उसके बेनिफिट के बारे में बताया गया है, उसकी एलिजिबिलिटी के बारे में यहाँ पर बताया गया है। इसी के साथ में इस योजना का लाभ लेने के लिए जो एप्लीकेशन प्रोसेस है वो भी यहाँ पर बताया गया है, कैसे आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है और कौन-कौन से डॉक्यूमेंट जरूरी होंगे वो भी इंफॉर्मेशन यहाँ पर मिल जाती है। तो इस तरीके से आप किसी भी स्कीम के बारे में यहाँ पर कंप्लीट इंफॉर्मेशन ले सकते हो। अब यहाँ पर आप चाहो तो अपनी एलिजिबिलिटी को भी चेक कर सकते हो कि आप इसके लिए एलिजिबल हो या फिर नहीं हो।
तो इसके लिए यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है फाइंड स्कीम फॉर मी, इस ऑप्शन पे क्लिक करोगे। अब यहाँ पर आप मेल फीमेल जो भी जेंडर है आपको सेलेक्ट करना है। इसी के साथ में आपको यहाँ पर अपनी एज को सेलेक्ट करना है और नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको अपनी स्टेट को यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। आपको लोकेशन बताना है कि अर्बन क्षेत्र में रहते हो या फिर ग्रामीण क्षेत्र में रहते हो। तो यहाँ पर हम ग्रामीण में हैं तो हम रूरल को सेलेक्ट करेंगे, नेक्स्ट करेंगे। अब नेक्स्ट पेज आता है जहाँ पर आप सभी को अपनी सोशल कैटेगरी सेलेक्ट करनी है, अपनी कॉस्ट को बताना है। तो यहाँ पर जिस भी कास्ट है आपको सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद में आप एक विकलांग व्यक्ति हैं तो आपको यस करना है, अदरवाइज नो के ऑप्शन पे क्लिक करना है। और यहाँ पर आप माइनॉरिटी हैं, यस नो का जो ऑप्शन दिया गया है सिलेक्शन कर लेना है और नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पर पूछा जाता है कि आप एक स्टूडेंट हैं, तो अगर आप हैं तो यस करना है, अदरवाइज नो करना है। अब जैसे कि मैंने यहाँ पर स्टूडेंट के सेक्शन में नो सेलेक्ट किया है, तो यहाँ पर हम अगर एक बिजनेसमैन है, एंटरप्रेन्योर हैं तो हमें सेलेक्ट करना है, या फिर हम एक सैलरीड पर्सन है तो यहाँ पर हमें सिलेक्शन कर लेना है। देन नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको अपना ऑक्यूपेशन चूज करना है, जिसमें कि ये लिस्ट मिल जाती है, इसमें से आप अपना ऑक्यूपेशन चूज कर लेंगे। अब यहाँ पर आपको अपनी जो सालाना इनकम है वो इनकम यहाँ पर फिल कर देना है और नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब जैसे मैंने यहाँ पर नेक्स्ट किया है तो ये जो पर्सन है इनकी डिटेल के मुताबिक जो भी government scheme के लिए ये एलिजिबल होंगे यहाँ पर फाइंड होकर के आ चुका है। स्किल एंड एम्प्लॉयमेंट के सेक्शन में एक जो स्कीम है वो दिखाई गई। इसी के साथ में सोशल वेलफेयर एम्प्लॉयमेंट के सेक्शन में एक स्कीम दिखाई गई। तो किसी भी स्कीम का अगर आपको बेनिफिट लेना है तो यहाँ पर आप सभी को सेलेक्ट कर लेना है और सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो जैसे आप नेक्स्ट पेज पर आओगे तो वो जो स्कीम होगी आप रिडायरेक्ट हो जाओगे उस पेज पर। जैसे कि ये स्कीम दिखाई गई है स्किल के सेक्शन में सीखो और कमाओ, तो इस स्कीम तो उसके बेनिफिट के बारे में जान सकते हो। एप्लीकेशन प्रोसेस क्या है यहाँ पर आपको मिल जाता है। यहाँ पर ये जो सारी इंफॉर्मेशन है आप चाहो तो इसे अपनी रीजनल लैंग्वेज में भी कन्वर्ट कर सकते हो। तो यहाँ पर ये जितनी भी स्कीमें हैं आगे आने वाले वीडियोज़ में मैं कवर करने वाला हूँ, जिसमें कि सारी ही स्कीमों के बारे में आपको डिटेल वीडियो मिलने वाले हैं, क्या इसके बेनिफिट होते हैं और कैसे आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है उसका भी प्रोसेस मैं आप सभी को आगे के वीडियो में बताने वाला हूं। तो चैनल पे अगर आप नए हो तो सब्सक्राइब करके ज़रूर रखना। तो आशा करता हूं आज की वीडियो आप सभी को काफ़ी पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक करिएगा, अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करिएगा। आप सभी के मन में कोई भी सवाल है, किसी भी तरीके का सुझाव, तो मुझे comment बॉक्स में जरूर लिखिएगा। हम मिलते हैं अपने नए वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।